Hey guys welcome to my new blog तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो ये देखो मैंने कितना मोटा सा जो जैकेट है वो हुडी वो मैंने पहनी हुई है क्योंकि मैं जा रही हूँ पार्लर में। एक्चुअली जो मेरी कज़न है वो अभी आई है, उसने हेयर कट लेना था तो उसके इतने लंबे बाल हैं तो वो बोल रही है मुझे katwa देने हैं। तो इसीलिए मैं सोचा कि आज का एक ब्लॉग बनाती हूँ कि उसने काफ़ी ज़्यादा कितने अच्छे बाल हैं ना, मैं आपको बता नहीं सकती। उसके वो बोल रही मैंने कटिंग करवा देनी है, शॉर्ट हेयर्स करवा देने हैं, मेरे भी शॉर्ट है तो उसके तो इतने लंबे हैं। तो अभी मैं बाकी की जो वीडियो होगी मेरे को पार्लर जाके दिखाऊंगी कि वो किस तरीके से अपने बाल जो है वो katwa रही है। तो अभी अभी टाइम जो हुआ है वो भी शाम के पाँच बज रहे हैं। तो अभी मतलब इतनी मोटी मैंने हुडी पहनी हुई है कि बाहर इतनी ज़्यादा सर्दी है कि बता नहीं सकती मैं, इसलिए मैं सोचा कि कुछ मोटा सा पहन लेते हूँ। तो अब आगे की जो वीडियो होगी मैं आपको पार्लर में जाके दिखाती हूँ। अगर आपको मेरी आज का जो ब्लॉग है वो अच्छा लगे तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अगर आप मेरे चैनल में अभी नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले आगे की और वीडियोस को देखने के लिए, ठीक है। तो अब मिलते हैं पार्लर में।
सो गाइस, तो हम पहुंच गए हैं salon में। तो जहाँ पे भैया ने बिठा दिया था, तो उसके आप देख सकते हैं कि इसके कितने लंबे बाल थे। तो जब उन्होंने इसकी जो गुत वगैरह जो बनाई हुई थी, जब उन्होंने खोली तो आप देख सकते हैं कितने लंबे बाल थे। लेकिन उन्होंने थोड़े बहुत ना काट दिए, कोई जितने हैंड्स जितने होते हैं ना उतने उन्होंने काट दिए थे। तो उसके अलावा भी कितने लंबे बाल आप देख सकते हैं। और ना उसके बाद ना इतने थोड़े से ना ऑयल भी किया हुआ था, तो उन्होंने वैसे भी उन्होंने वॉश तो करना ही था, तो कटिंग के साथ वो वॉश भी कर देते हैं। तो उसके बाद उन्होंने कर वॉश कर रहे थे वो, तो उन्होंने कोई दो या तीन बार तो उन्होंने शैम्पू लगा दिया, क्योंकि जो ऑयल था उसके हेड पे वो बिल्कुल भी नहीं निकल रहा था। तो उसके बाद जब उन्होंने दो या तीन बार जो उन्होंने जो शैम्पू था वो लगाया, उसके बाद उन्होंने कंडीशनिंग भी की, तो फिर भी मतलब कि आधा घंटा तो हमें लग गया था सिर्फ हेड वॉश में ही। उसके बाद भैया ने उसको बिठा दिया था, बहुत ही मुश्किल से उसका हेड वॉश हुआ। अब भी आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा लंबे बाल थे, अभी मतलब उन्होंने काटे भी थे, इतने लंबे बाल थे। तो वो बोल रहे थे कि मुझे तो कटिंग करवानी ही है। तो आप अब देख सकते हैं कि वॉश करने के बाद भी आप देख रहे हो कि अभी मतलब कि उसको सीरम वगैरह लगा रहे थे, सीरम वगैरह लगाया उन्होंने। तो उसके बाद उन्होंने कॉम वगैरह किया, तो कॉम करने में भी आप देख सकते हैं कितने इतने लंबे लंबे बाल हैं। तो उसके बाद जब उन्होंने कॉम वगैरह कर लिया था तो फिर उन्होंने उसके बाद स्टार्ट कर दी थी अपनी जो कटिंग है वो। तो आप देख सकते हैं कि जो पार्लर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा, जो भैया थे वो बहुत ज़्यादा अच्छे थे। उन्होंने दो तीन बार तो शैम्पू लगा दिया और उन्होंने बहुत ही आराम से मतलब कि इसकी जो हेयर कटिंग थी वो की थी। तो अगर आप उसको एड्रेस वगैरह अगर लेना होगा पार्लर का तो मैं आपको बता दूंगी, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि भैया ने कॉम कर लिया था, अब वो बिल्कुल अभी कटिंग करने लगे थे और और थोड़े थोड़े बाल करके तो निकल रहे थे। जब इसकी कटिंग हो रही थी तो मुझे काफ़ी ज़्यादा मतलब कि ऐसा लगता कि आज से सारे बाल katwa दिए। तो आप देख सकते हैं उसके बाद इसके जो बाल थे वो बहुत ज़्यादा उलझ भी गए थे, क्योंकि जो लंबे बाल होते हैं ना वो इतनी ज़्यादा मतलब कि सीधे नहीं रह पाते, काफ़ी ज़्यादा उलझ जाते हैं।
तो भैया ने पहले पूरे इसके हेड पे पूरा उन्होंने कॉम वगैरह किया। कॉम करते करते भी काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया था और हमें पूरा दो घंटे लग गए थे इसकी सिर्फ हेयर कटिंग पे ही। और आप देख सकते हैं कि पहले भैया ने बिल्कुल मतलब स्ट्रेट किए, उसके बाद उन्होंने काटने शुरू किए थे। तो अभी वो पीछे से इसकी जो लेंथ थी वो उन्होंने वो बोल रहे थे कि इतनी ज़्यादा कम नहीं होगी, लेकिन वो बोल रही थी कि मुझे कम करवा देनी है। तो मैंने भी बोला था कि भैया इतनी ज़्यादा कम नहीं करो इसकी लेंथ, क्योंकि इतने लंबे बाल बड़ी मुश्किल से होते हैं, तो कटिंग करना तो बड़ा ज़्यादा आसान है। तो उसके बाद भैया ने आहिस्ता आहिस्ता उसके बाल katwa काटे। तो काटने के बाद भी मतलब कि काफ़ी ज़्यादा लेंथ तो है वो जो चली भी गई थी, बट आप लास्ट में देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा इसका जो लुक है वो आ गया था, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखो। तो अब आप देख सकते हैं कि भैया बिल्कुल ऐसे आहिस्ता से उसके जो बाल है वो कट करते जा रहे थे। तो जैसे आप देख रहे हो कि मैंने पूरी इसकी वीडियो क्लिप्स ली हुई है कि पूरी हेयर कटिंग उन्होंने किस तरीके से की। और उसके जो बाल थे वो इतने ज़्यादा लंबे थे कि भैया ना उन्होंने टूल रखा हुआ था उसके ऊपर चढ़ के फिर उसके बाल जो है वो काट रहे थे। तो काफ़ी ज़्यादा मेरे को तो इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि इतने लंबे बाल यार संभालना भी मुश्किल होते हैं और काटना भी बहुत मुश्किल होते हैं। तो इसीलिए आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भैया बराबर करते करते थोड़े थोड़े बाल लेके ना वो काटते जा रहे थे। तो उस तरीके से आप ये बोल रहे थे कि मुझे लेयर्स करनी है, मतलब लेयर्स करवाने हैं अपने हेयर्स पे। तो आप देख सकते हैं आगे भी कि लेयर्स भी काफ़ी ज़्यादा मतलब कि अच्छे भी थे और जो लेंथ है वो भी काफ़ी ज़्यादा कट भी गई थी। और आप देख रहे हो कि कितनी ज़्यादा लेंथ जो है वो कट रही है इसकी। अब इसके बाद भी जो है वो लेंथ और भी कटेगी जब वो पूरी फिनिशिंग करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने लंबे बाल थे और अब कितने से हो चुके हैं। तो अभी भी मैं भैया को बोल रही थी कि भैया बस करो, इतने और लेंथ नहीं काटना। तो लेकिन वो बोल रहे थे कि थोड़े बहुत तो कटते ही हैं, कि थोड़े से नीचे डैमेज भी हो गए थे बाल, तो स्प्लिट एंड्स भी थे। तो वो बोल रहे थे कि ठीक है हम थोड़े बहुत हम काट देते हैं नीचे से बाल। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है वो कटिंग कर रहे थे भैया। काफ़ी ज़्यादा मतलब कि जेन्युइन प्राइजेस हैं, इनकी सर्विसेज काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं। तो अगर आप जम्मू में रहते हैं तो आप इस पार्लर में ज़रूर विज़िट करना। तो अगर आपको इसका जो एड्रेस वगैरह चाहिए होगा तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। अगर आप कमेंट भी कर सकते हैं अगर किसी को चाहिए, अगर नहीं चाहिए होगा तो कमेंट्स मुझे नहीं आए तो मैं फिर नहीं डालूँगी। तो इसलिए आप उसके आगे आप देख सकते हैं कि भैया अभी आहिस्ता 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 मतलब थोड़े थोड़े बाल लेके ही इसकी कटिंग हो रही थी। तो फ्रंट से जो है वो उन्होंने इतनी शॉर्ट लेंथ जो है वो कर दी थी। अब बैक से भी उन्होंने थोड़ी बहुत जो कटिंग है वो शेप जो देनी थी वो उन्होंने दे दी थी। बट आगे भी मतलब जब वो पूरे बाल जब उन्होंने कटिंग करने थे फिर भी उन्होंने थोड़ी बहुत जो है वो शेप दी थी। तो उसके बाद भी आप देख सकते हैं कि और बाल कट रहे थे इसके, पहले इतनी लेंथ थी उसके बाद भी इतनी ज़्यादा लेंथ और कट रही थी। बट वो बोल रही थी नहीं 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 आप काटते रहो। तो मैंने उनको बोला था नहीं भैया इतने ज़्यादा नहीं काटना। तो अब आप देख सकते हैं कि थोड़े बहुत और कट रहे थे।
तो लेकिन फिर भी अगर कटिंग करवानी ही है आपको तो लेंथ तो जाती ही है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि काफ़ी लेंथ जो है वो निकल चुकी थी और आप अभी आप देख रहे हो कितने ज़्यादा जो बाल है वो नीचे गिर गए थे, बट फिर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लुक आ रही थी लास्ट में भी। उसके बाद अब वो फ्रंट के जो है वो लेयर्स कर रहे थे, तो लेयर्स उन्होंने किए थे तो अभी तो बिल्कुल गीले बाल थे तो इतना लेयर्स जो है वो दिखते नहीं हैं। जब उन्होंने ब्लो ड्राई वगैरह किया तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे बाल लग रहे थे। तो आप देखते, देख सकते हैं कि फ्रंट से थोड़े ज़्यादा हमने शॉर्ट करवाए थे, तो जो बैक जो लेंथ थी वो इतनी ज़्यादा हमने नहीं कटवाई लास्ट में भी। तो अब आप देख सकते हो कि किस तरीके से भैया जो है वो उसके बाल जो है वो काट रहे हैं और उन्होंने फ्रंट के जो है वो लेयर्स उन्होंने की है। मुझे तो काफ़ी ज़्यादा इसकी जो कटिंग, मैं भी वहीं से ही करवाती हूँ कटिंग, क्योंकि मेरे तो काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट हेयर्स है, पहले लॉन्ग थे बट मैंने कट करवा दिए। और काफ़ी ज़्यादा मतलब जब आप जो हेयर स्टाइलिंग वगैरह जो करते हैं भैया उसके बाद जो वॉश भी कर देते हैं ना, फिर भी उसके बाद काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो इनकी कटिंग है उनका लुक आता ही है। तो आप डेफिनेटली इस पार्लर में ज़रूर विज़िट करना और ज़रूर कटिंग करवाना। प्राइस भी बहुत कम है बाकी पार्लर से, बाकी सैलॉन्स वगैरह जो कटिंग वो करते हैं। तो उसके अलावा उसके अलावा तो आप देख सकते हैं कि भैया किस तरीके से ब्लो ड्राई अप कर रहे हैं, क्योंकि ठंड भी इतनी ज़्यादा थी उस टाइम पे भी, तो भैया काफ़ी ज़्यादा टाइम इसको लग गया था ड्राई करने में भी बाल, तो बहुत ज़्यादा मतलब कि इसको टाइम लग रहा था। अब आप देख सकते हैं कि भैया ने ना इसके जो बाल है वो थोड़े बहुत सुखा भी दिए हैं और अब उसके बाद अब वो करे हैं हेयर स्टाइलिंग जो आफ्टर कटिंग होती है। आप उसके बाद देख सकते हैं कि किस तरीके से वो ब्लो ड्राई कर रहे हैं। तो उसके बाद वो हेयर स्टाइलिंग वगैरह पूरी प्रॉपर करेंगे और लास्ट तक ज़रूर देखना, काफ़ी ज़्यादा अच्छे जो इसकी कटिंग थी वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी और नेक्स्ट डे तक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे इसके बाल रह गए थे। मतलब जब तक आप वॉश नहीं करो ना तब तक इनकी जो हेयर स्टाइलिंग वगैरह होती है वो बहुत अच्छी रहती है। तो उन्होंने तो इतनी अच्छे तरीके से इसका हेड वॉश कर लिया था कि तीन चार दिन तो आराम से इसके निकल जाते हैं बिना हेड वॉश के भी। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी भैया ने मतलब बहुत टाइम लगाया, मतलब कि नहीं तो इत, जो सैलॉन्स वगैरह होते हैं ना वहाँ पे इतना टाइम नहीं होता एक जो एक क्लाइंट होता है उस उसके लिए, बट काफ़ी ज़्यादा अच्छा था भैया का, मतलब कि जो उनकी सर्विसेज थी। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मतलब कि वो कर रहे थे। इस वक्त इसको पूछ रहे थे कि आपको ज़्यादा गर्म तो नहीं लग रहा, तो वो बोल रही थी कि हाँ भैया मुझे काफ़ी ज़्यादा गर्म जो है वो नेक पे लग रहा है। तो फिर उसके बाद भैया बड़े आहिस्ता से मतलब कि उसके जो हेयर है वो स्टाइलिंग कर रहे थे, क्योंकि इतने लंबे बाल होते हैं ना, हेयर स्टाइलिंग करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं किस तरीके से भैया जो है वो हेयर स्टाइलिंग कर रहे हैं। अभी भी जो बाल हैं इसके काफ़ी ज़्यादा गीले हैं, बट क्या कर सकते थे, इतने ज़्यादा नहीं सूख रहे थे क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड भी थी उस दिन। अब आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से मतलब कि भैया ने इसकी जो कर्ल वगैरह कर रहे हैं, तो काफ़ी अच्छे इसकी जो कटिंग है वो लग रही थी। अब आप देख सकते हैं फाइनल लुक जो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी। मुझे तो देख के इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था कि भैया ने सही में मतलब इतनी ज़्यादा जो है वो नहीं उन्होंने इसकी लेंथ काटी थी, उसके बाद आप देख सकते हैं कितना प्यारी लुक आ रही है। इसने खुद दिखाया था फ़ोटो कि मुझे इस तरीके से करवानी है कटिंग, तो लेंथ फिर मैंने उनको बोल दी थी लेंथ मत काटना, तो लेकिन काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो है इसकी लुक आ रही है। तो उसके बाद फ्रंट से भी हमने इतने शॉर्ट नहीं करवाए थे हेयर्स, और काफ़ी ज़्यादा अच्छा इसके आप लुक देख सकते हैं कि कितने प्यारे जो हैं वो बाल लग रहे हैं, मतलब कितने लंबे बाल थे, काफ़ी ज़्यादा मतलब कि नहीं हुई थी इसकी शॉर्ट जो हेयर्स लेंथ थी। अब आप देख सकते हैं फाइनल कितनी प्यारी जो है मतलब हेयर कटिंग लग रही थी। ये बहुत ज़्यादा अच्छी करते हैं कटिंग, तो आप डेफिनेटली यहाँ पे विज़िट कर सकते हैं। अगर आपको नंबर वगैरह चाहिए होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और आप विज़िट कर सकते हैं। प्राइस इनके काफ़ी ज़्यादा कम है बाकी जो सैलॉन्स थे। तो आप देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो आज की मेरी अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.